Salman Khan के पास इस वक्त कई दिलचस्प प्रोजेक्ट्स हैं। फैंस उनके फिल्म टाइगर 3 का इंतजार कर रहे हैं। सलमान आगामी एक्शन ड्रामा के लिए कड़ी मेहनत कर रहे हैं। हमें टाइगर 3 के सेट से सलमान खान की एक नई तस्वीर दिखाई दी। जैसा कि वरिंदर सिंह घुमन ने अपने इंस्टाग्राम पर साझा किया है, सलमान कैजुअल में बहुत अच्छे लग रहे हैं। वरिंदर ने घोषणा की कि वे टाइगर 3 का हिस्सा हैं। जैसा कि बहुत से लोग पहले से ही जानते हैं, वरिंदर ने सलमान खान की film Radhe your most wanted Bhai में एक विलन की भूमिका निभाई थी। तस्वीर को साझा करते हुए वरिंदर ने कैप्शन में लिखा, the big announcement is finally here. Salman Khan के साथ आप में से कई लोगों ने इसका अनुमान पहले ही लगा लिया होगा, लेकिन उन लोगों के लिए जो ये नहीं जानते हैं, फैंस ने कमेंट सेक्शन में फिल्म के लिए अपनी एक्साइटमेंट शेयर की। वरिंदर और सल्लू के बीच लड़ाई के सीन का बेसब्री से इंतजार है। आपको बता दें कि टाइगर 3 में कटरीना कैफ भी हैं। इस एक्शन फिल्म के लिए एक्ट्रेस काफी तैयारी कर रही हैं। स्ट्रेच से लेकर किक तक कैटरीना फिल्म के लिए कड़ी मेहनत कर रही हैं। मंगलवार को उन्होंने इस एक्शन क्लिक के लिए अपनी कड़ी मेहनत की एक झलक दी। कैटरीना कैफ ने वीडियो को शेयर करते हुए कैप्शन में लिखा, काम असल में मैं उन अद्भुत शिक्षकों के बिना कुछ भी नहीं होती जो मेरे साथ इतने धैर्य से काम करते हैं। कुलदीप शशि हर रोज कुछ नया सिखाते हैं और कैटरीना कैफ के लिए आने वाला साल एक्शन से भरपूर होगा। टाइगर जिंदा है के साथ वो एक सुपर हीरो वाली एक्शन फिल्म भी कर रही हैं, जिसमें हॉलीवुड लेवल का एक एक्शन होगा। दूसरी तरफ फोन भूत सूर्यवंशी साथ बी कैटरीना कैफ ने स्क्रीन पर पूरी तरह से छा जाने की तैयारी की है। 2023 तक कैटरीना कैफ ने खुद के फिल्मों की तैयारी शुरू कर दी है। कैटरीना से पहले सलमान खान भी जिम में पसीना बहाते हुए अपना वीडियो शेयर कर चुके हैं। वीडियो शेयर करते हुए सलमान ने कैप्शन में लिखा, मुझे लगता है कि यह लड़का टाइगर 3 के लिए वर्कआउट कर रहा है। धन्यवाद। यूं ही बॉलीवुड से जुड़े खबरों के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ।